कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे निन्यानवे परसेंट बच्चों का सिलेक्शन क्यों नहीं होता है? एक परसेंट बच्चे ही ऐसे क्यों होते हैं या दो परसेंट बच्चे ही ऐसे क्यों होते हैं जो सेलेक्ट हो जाते हैं सही ढंग से? निन्यानवे परसेंट बच्चों का सिलेक्शन ना होने का सबसे बड़ा कारण एनालिसिस करके, एनालाइज करके, ये सभी लोग एनालाइज कर सकते हो, आप खुद से कर सकते हो भाई, कि सबसे बड़ा कारण कुछ इस प्रकार के यूट्यूब में अपने पास चैनल हो जाते हैं जो बच्चों को डिस्ट्रैक्ट करते हैं। और एक्चुअल में जानते हो बच्चों को डिस्ट्रैक्ट करते वो चैनल नहीं है या उनके फेस नहीं डिस्ट्रैक्ट करते हैं, बच्चा खुद में डिस्ट्रैक्ट होता है। तो आज मैं आप लोगों को डिस्ट्रैक्शन की असली वजह बताने जा रहा हूं जिसमें आप लोगों को ही बड़ा आनंद आता है और जो आपके डिस्ट्रैक्शन की असली वजह है। देखिए, जैसे मैं बात करूं एक इस चैनल की, आप देख पा रहे हो कि इस चैनल में एक लाख तेईस हजार लोग जुड़े हुए हैं। और मैं आपको बोलूं कि इस चैनल में ये जो टीचर है, जब ये पढ़ाती हैं तो ये बहुत बढ़िया पढ़ाती हैं, ठीक। ये जो टीचर हैं, जब इनकी क्लासेस होती है, जब ये अपने सब्जेक्ट को पढ़ाती हैं तो बहुत बढ़िया पढ़ाती हैं। लेकिन मैं आपसे ये जानना चाह रहा हूं, आप लोग सच सच कमेंट करके ये बताओ भाई कि एक लाख तेईस हजार लोग जो इसमें जुड़े हो, इस चैनल में ऐसा क्या है? मैं आपसे कह रहा हूं जितने भी वीडियोस हैं ऐसे और इस चैनल के, आपको अगर आपके मतलब की आपके कोर्स का एक मिनट का भी क्लिप दिख जाए तो आप मुझे बताओ। मैं ये कह रहा हूं कि जैसे मैं इसके वीडियोस पर आता हूं तो वीडियोस पर आने पर क्या देख पाओगे आप? देखो जरा, अगर हम वीडियोस पर आते हैं, कौन सा वीडियो ऐसा है भाई, कौन सा वीडियो ऐसा है जो आपको पढ़ाने के बाद आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है या आपके सिलेबस को जो है मैच कर रहा है? एक सिंगल वीडियो बता दो, एक मिनट की उसमें क्लिप बता दो। नहीं, लेकिन फिर भी क्या है भाई, फिर भी इसमें एक लाख तेईस हजार लोग जुड़े हुए हैं और एक लाख तेईस हजार लोग ये होंगे क्या, ये सारे के सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम के बच्चे होंगे और जो अपने समय को लगातार वेस्ट करते चले जा रहे हैं कि ये एक वीडियो पड़ा तो वो देखने में। मैं जानता हूं आपकी एज है, आप उम्र के उस पड़ाव पे हो जब ये सब करना अच्छा लगता है, लेकिन ये उम्र का पड़ाव जब निकल जाएगा ना तो ये करने में भी कुछ नहीं होगा और जो कर रहे हो वो तो हाथ से जाएगा ही जाएगा। इस एक लाख तेईस हजार कॉम्पिटेटिव एग्जाम के बच्चों को मैं फिर से बोल रहा हूं कि क्या मिलेगा भाई इसमें, तुम अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो। और मैं ये, मैं सिर्फ इसी चैनल की बात नहीं कर रहा हूं, मैंने ये देखा है यूट्यूब पे आजकल, अरे भाई ट्रेंड चल रहा है टीचर्स के फैन क्लब का, टीचर्स के फैन क्लब बने हुए हैं। अरे तुम अगर किसी भी अध्यापक के इतने ही बड़े फैन हो तो जब वो अपनी क्लासेस ले रहे हो उनकी क्लासेस में जाकर पढ़ो ना, तो वो तुमसे नहीं होगा, पढ़ाई तुमसे नहीं होगी। लेकिन जो टीचर्स के फैन क्लब है ना, जिसमें वो अगर क्लास में कुछ बोल देते हैं तो उसकी क्लिप काट कर डाली जाती है, तुम्हें वो देखने में मजा आता है।
मिलियंस व्यू रहते हैं, लोग जुड़े हुए हैं भाई, और आपको नहीं लगता है कि आपका समय उससे वेस्ट हो रहा है? हैं? अगर टीचर ने कोई बात जैसे कह दी, मैम को देखने के लिए उमड़ी भीड़, अरे भाई क्यों भीड़ उमड़ी? और उमड़ी तो अच्छी बात है, उनकी प्रसिद्धि है, लेकिन इसको तुम क्यों देख रहे हो? ये जो इक्यावन सेकंड का क्लिप है, तुम देखकर क्या तुम्हें मिलेगा? तुम अपने समय से अपने समय को वेस्ट कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो? तुम्हें अपने सिलेबस पढ़ने की चिंता नहीं है, लेकिन आपको यह है कि मैम आपका क्लास लेने पर मेरी पत्नी बहुत मारती है। बताइए, ये ये स्थितियाँ चल रही हैं जीवन की। अरे भाई इसके अलावा मैं तो मतलब मैं कहने ये चाह रहा हूँ कि YouTube में आप ये मान के चलो कि 99% बच्चा केवल अपने समय को वेस्ट कर रहा है। और बहुत सारे चैनल केवल ऐसे हैं मेरे भाई, मैं आपको सच बता रहा हूँ, जो पढ़ाने के नाम पर एकदम शून्य है। अरे उनको पढ़ाने से कोई मतलब ही नहीं, मैं चैनल्स में भी आता हूं, उनको पढ़ाने से कोई मतलब नहीं, वो सिर्फ और सिर्फ वैकेंसी की वीडियो डालते हैं। अरे कि ये वैकेंसी आई, और वो भी आधी अधूरी जानकारी, आधी अधूरी जानकारी। चलिए उन चैनल्स का तो सही है कि जो पढ़ा रहे हैं और उसके बाद वैकेंसीज के विषय में बता रहे हैं, उनके व्यूज आते हैं, खुशी होती है, अच्छा लगता है। मतलब तुम सिर्फ बच्चों को वैकेंसी दोगे, अरे उसके लिए पढ़ाओ भी तो भाई। जान निकलती है, कलेजा फटता है, सीना बाहर आ जाता है जब पढ़ाता है टीचर एक डेढ़ घंटे की क्लास है। खेल बना दिया है यूट्यूब को, पूरी तरीके से खेल बना दिया है ऑनलाइन शिक्षा को कि पढ़ाना लिखाना कुछ है नहीं, केवल आओ और लफाजी करो और गेम खत्म, और तुमको भी उसी में मजा आ रहा है। तो अगर अपने भविष्य को सही मतलब ये ये एक चैनल देखो, मैं तुमको दिखाऊं, ये एक चैनल दिखाता हूं, एक ये चैनल देखो, ये भाई मतलब सिर्फ वैकेंसी, सिर्फ वैकेंसी। अरे पढ़ाओ ना, क्यों नहीं पढ़ाते हो? बच्चों की इतनी चिंता है तुमको तो पढ़ाओ ना, पढ़ा के दिखाओ, क्यों नहीं पढ़ा रहे हो? कई सारे चैनल हैं, जैसे एक ये चैनल है, ईश्वर जाने कि इसमें तुमको क्या दिखता है, कि क्या ऐसा पॉइंट तुम्हें मिल के आता है इन चैनल में। 12 मिनट का वीडियो पड़ा है जिसका पेपर से कोई लेना देना नहीं, और उसको तुम देख रहे हो। और नीचे अगर कमेंट्स की मैं बात करूँ तो शर्म आ जाएगी आप लोगों को कि आपने ऐसे, आपने बोले तो मतलब उस चैनल की कम्युनिटी पर लोगों ने ऐसे कमेंट कर रखे हैं। मैं, मैं तो आपको देखने आता हूँ, क्यों भैया?
क्यों देखने आते हो? मैम आपको देखकर दिल खुश हो जाता है, आप बाल खुले रखा करो। अबे तुम भाई, तुम पढ़ने जा रहे हो, तुम पढ़ रहे हो, तुम अपने भविष्य के साथ खेल रहे हो। आज तुमको उनके बाल खुले रखते हैं, कल तुम्हारे सर पे बाल ही नहीं होंगे। समय वेस्ट मत करो। कॉम्पिटेटिव एग्जाम के बच्चों के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है समय। तुम्हें अगर देखना ही है, तुम इन चीजों को देखकर अपने आप को मोटिवेट करना चाहते हो, तो तुम देखो अवध ओझा सर को, तुम देखो विकास सर को, तुम देखो खान सर को, तुम देखो कुमार गौरव सर को। अरे जिनके वीडियोस से तुम्हें शिक्षा मिलेगी, तुम वीडियो से शिक्षा मिलेगी, उनकी जो क्लिप पड़ती है ना, उस क्लिप से भी शिक्षा मिलेगी। एक यूज नहीं होता है इन वीडियोस का तुम्हारे सिलेबस में, ना तुम्हारी जिंदगी में, प्रैक्टिकल लाइफ में, लेकिन तुम पड़े हो परेशान। चिंता हुई तुम्हारी ये सब देखकर, इसलिए आकर हमने आपको ये बताया है। अब हो सकता है यहां पर यह भी होगा कि कुछ ये भी कमेंट करें, तुम भी तो वही कर रहे हो। मैं वही नहीं करता हूं, मैं पढ़ाता हूं जी जान से, सीना फाड़ता हूं, समझे भैया? तो चीजों को समझो, अपने समय की कीमत को समझो, इन चीजों से दूर हो, जो पढ़ाई के लिए तुम्हारे लिए जरूरी है उस पर बात करो। जय हिंद।